हेलो दोस्तों स्वागत हमारी यूट्यूब चनल रोजगारीर 2.0 दोस्तों रेलिवे की न्यू वेकंसी आगए है जो कि आपरेंटिस सिप की वेकंसी है और ये आपरेंटिस आपकी येन डवलू आर यानि नॉर्ट इस्टर रेलिवे के तरफ से आया है जो कि बंपर वेकंसी कर सकते हैं 1246 पोष्ट है और क्वालिफिकेशन आपकी 10 प्लस आटी आई है तो सारी जनकारी हम बताएंगे किस कितनी वेकंसी किस किस रीजन में है किस किस डिविजन में और फार्म कब से इस्टार्ट हो रहा है और इससे रिलेटेड जो भी जनकारी होगी सब इस वीडियो के माड़ेम से आपको बताएंगे इस पहले आप हमारो चैनल प्लाएं है हो चैनल को सब्सक्राइब करेगा और वीडियो को like करेगा अगर इस वीड्यो को आफ फेसबूक या इस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो उसको पीच को फालू जरू करिएगा तो वीडियो इस तरह से जैसे मैंने बताया कि railway requirement sale RRC NWR जैपूर यानि कि Northern Eastern Railway जैपूर से Act Apprenticeship 2024 की पेकेंसी आई हुई जो कि टोटल पोस्ट आपकी 1446 है और इसका जो फार्म स्टार्टिंग डेट है आपका 10-1-2024 और लाश्ट डेट आपकी 10-2-2024 रखा गया है और इसी दिन आपको payment का भी लाश्ट डेट रखा गया है और जो इसकी फीस रने वाली है जनरल OBC, EWS के लिए 100 रूपी बाकी SC, ST और फिजिकल हैंडिकेप या महिलाओं के लिए कोई फीस नहीं रखा गया है और इसका जो एज लिमिट रखा गया है 15-24 सीयर जो की और जो extra edge आपको जो मिलता है SC, ST के लिए 5 साल रूपी सी के लिए 3 साल वो तो मिल जाएगा आपको और ये vacancy आपको 1446 पोश्ट है जो की इसमें आपकी योगता जो रहने वाली है 10 प्लस ITI रहने माला है और इसी से आपका selection होगा और जो है जो vacancy का detail है किस किस division कितना है वो हम बताते रहें आपको डिविजन रेलवे मैनेजर आफिस अजमेर में 400 टोटल 402 वेकंसी है वहीं डिविजनल ये रेलवे मैनेजर आफिस बिका नेर में 424 है विका नेर में आपका 424 वेकंसी है वहीं आपका जैपूर में 488 पोश्ट है विका नेर और कसाप वाले में 29 है जोधपूर में आपका संड़सट है यह BTC कैरीज अजमेर में आपका 25 वेकंसी है BTC लोको अजमेर में 56 है कैरी वर्क साफ जोधपूर में 67 है तो दोस्तों यह तो मैं आप पोश्टार्ट मेरता ना दिया मैं आपका अब इसका नोटिफिकेशन पढ़के बता रहा हूं और दिखा रहा हूं तो दोस्तों यह है उसका आफिसियल नोटिफिकेशन जो कि नार्थ वेस्टन रेलेवे जैपूर से निकला गया है जो कि एक्ट अप्रेंटिस चिक्ट की वेकंसी है इसको आप जो कि यह डेट दिया है जो मैंने बता दिया हूं आपको कि अप्लिकेशन कब से इस्टार्ट हो रहा है और कभी इसका लाइट रेट है और जो आपका सेलेक्शन प्रोसेस होने माला है यह हाई स्कुल में आपका पचास परसेंट मार कराना चाहिए तभी आप भर सकते हैं इस फाम को मिनिमम और आइटियाई के आइटियाई के जो नंबर होगा उसको एड़ करके आपक आपका सेलेक्शन होगा इसमें कोई एक्जाम नहीं रहने होने माला है इसमें कोई एक्जाम नहीं होने माला है यह आपकी टोटल मेरिट बेस वेकंसी होने माली है और दोस्तों जो है यह तो सब बता दियों और वरकसाप वाला यह सब डिवीजन आपको यह वेकंसी का बट description box में मिल जाएगा वहां से डाउंडूड करके आप पढ़ सकती हैं हमारी चेलिक्राम चैनल के द्वारा तो दोस्तों यह वेकंसी का पड़ारा रखा गया है और इसमें देख लिजिए कौन कौन ट्रेड है इलेक्टिकल का है कार्पेंटर का है और मेशन है प्रेंटर है मिला है माँका और वेल्डर है मेकनिकल फीटर यह संटी इलेक्ट्रोनिस वाला वहीं आपका डीजल मेकनिक इससे बताई दिया है इस तरह से यह सीट किस किस डिवीजन में कितनी है आप लोग देख लेजेगा कि इसको अगर बताने लगों गत है वीडियो लंबा हो मैं सोच रहा हूं सौट में आपको बता दिया जार एंए उसके बाद जो है कि यह प्मेंटवाला है और उसके बाद जो है है यह बता गया है कि साट पैट्रिकेट आपका कौन वहना चाहिए तो चैन्टरल वौला कियोंकि यह संट्रल वोयकेंशी है तो सेंट्रल साट्पि तो दोस्तो जो भी जनकारी थी मैं आपको बता दिया हूँ अगर आप डिटीर में इस जनकारी को पढ़ना चाह रहे हैं तो इस आप इसील चैनल पर हमारे रोजगारीड़ 250 जो कि इसका लिंक डिस्कूर मिलेगा उसको जान भी करिए करना कि उस पर भी जनकारी हम देते हैं वहाँ पर आपको ये नोटीस मिल जाएगा डाउन्लोड करके पढ़ सकते हैं तो मिलते अगले वीडियो में नए अप्रेट के सा तब तक क्लिए जय हैं